वहाँ जब लाठीचार्ज हुआ उस समय पुलिस के कर्मचारी मौजूद थे, मीडिया जो चौथा स्तंभ कहा जाता वो मौजूद था, आईबी के लोग मौजूद थे। बात ही नहीं कि सीधा के लाठीचार्ज कर दिया और मुकदमा दर्ज कर दिया। मैंने पहले अन्न त्यागा है, जल त्यागा है, लिक्विड त्यागा है, अब मुझे देह त्यागना पड़ेगा, युवाओं के लिए मैं त्याग दूंगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका पंजाब केसरी टीवी में और मैं हूं आपके साथ प्रियंका शर्मा। आज मेरे साथ खास मुलाकात या खास चर्चा में शामिल हैं राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष उपेन यादव जी। सर, बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, इतने सालों का जो आपका संघर्ष है उसका क्या नतीजा रहा है?
नतीजा यह है कि पिछले 11 साल से मैं संघर्ष कर रहा हूं, 2 लाख से ज़्यादा युवा बेरोजगारों को सरकारी नौकरियां मिली है। हालांकि संघर्ष बड़ा कठिन रहा है, करीब 300 से ज़्यादा आंदोलन है, 10 से ज़्यादा आमरण अनशन है, दर्जन भर मुकदमे दर्ज हुए हैं, दर्जन भर बार जेल गया हूँ, लाठियाँ खाई, सड़कों पर है। और rajasthan ही नहीं, चाहे उत्तर प्रदेश लखनऊ हो, गुजरात हो, दिल्ली हो, 4 राज्यों में आंदोलन किया। लेकिन इतना ज़रूर है कि आज पूरे देश में सबसे ज़्यादा भर्तियां rajasthan में आ रही है। आपने देखा होगा 1 लाख भर्तियां सरकार ने ज्वाइनिंग दी, 1 लाख प्रोसेस में और 1 लाख की घोषणा की गई। तो ये सारे संघर्ष के बदौलत है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कई राज्यों के लोग कॉल और मैसेज करते हैं कि हमारा साथ देने के लिए आइए, कि हमारा कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं। जबकि हकीकत यही है कि जो विधायक होता है, सांसद होता है, जो जनप्रतिनिधि, उसकी जिम्मेदारी होती है युवाओं की आवाज़ उठाए, उनको न्याय दिलाए। लेकिन rajasthan में हालात ये बने कि युवाओं पे लाठीचार्ज करना, युवाओं की मांगों को नहीं मानना, युवाओं के वोट के रूप में यूज करना और बस युवाओं के नाम पे वोट मांगना, युवाओं को कोई न्याय दिलाने के लिए कोई भी आगे नहीं आता था। लेकिन आज पिछले 11 साल से संघर्ष कर रहा हूँ, आज राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ का नाम स्थापित है, आज अधिकारी मंत्री सुनते हैं, तो कहीं ना कहीं युवाओं को न्याय मिल रहा है, लगातार हम आवाज़ उठा रहे हैं। तो ये संगठन पूरे देश का पहला संगठन होगा जो निडर होकर, कोई भी सरकार सीधे लड़ते हैं, लेकिन हालांकि इस संघर्ष के दौरान गलत मुकदमों में जेल में डाल दिया जाता है, लाठीचार्ज कर दिया जाता है, लेकिन घबराए नहीं, युवाओं के लिए लड़ रहे। और आज लाखों युवा जुड़े हुए हैं। एक ट्वीट में बड़ी संख्या में युवा पहुंच जाते हैं और बड़ा प्यार और मान सम्मान देते हैं। तो सरकारों को भी लगने लग गया कि ये संगठन कमजोर नहीं है, ना upen yadav कमजोर है, ना संगठन कमजोर है। तो ऐसे में सरकार को फैसला लेने से, कुछ निर्णय करने से पहले एक बार सोचना पड़ता है कि हम युवाओं के लिए क्या निर्णय कर रहे हैं। अभी हाल ही में एक बड़ा उदाहरण देना चाहूँगा कि सरकार ने कहा कि ये बजट युवाओं को समर्पित होगा और 10 फरवरी को युवाओं के लिए भर्ती की घोषणा ही नहीं। हमने ऐलान किया, सड़कों पे उतरे, 15 तारीख को आंदोलन किया, मैंने अन्न का त्याग कर दिया, जब तक मुख्यमंत्री जी घोषणा नहीं करेंगे मैं ग्रहण नहीं करूंगा। लेकिन साथ में एक मांग और थी, जो 7 फरवरी को युवा बेरोजगारों पर लाठीचार्ज करने वाले तानाशाह एसएचओ को निलंबित किया जाए और मुकदमा वापस लिया जाए। हालांकि 1 लाख पदों पर मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की 16 तारीख को, वो हमारी मांग हो चुकी है, लेकिन बाकी मांग के लिए अभी भी संघर्ष जारी है। तो संघर्ष का परिणाम लगातार निकल रहा है और लोगों को नौकरियां मिल रही है।
आगे की क्या आपकी मांगे हैं वो भी जानना चाहेंगे।
अभी फिलहाल तो पिछले 22 दिन से मैंने अन्न का त्याग कर रखा था और आज मैंने लिक्विड का भी त्याग कर दिया है। और त्याग करने का कारण यही है कि हम 7 फरवरी को वहाँ आरपीएससी पहुँचे और हमने कहा कि अक्टूबर में आयोजित हुई स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा का परिणाम कब जारी होगा। पिछले 4 महीने से परिणाम जारी नहीं हुआ। हमने पूछा सेकंड ग्रेड भर्ती के जो आ, paper leak माफिया है वो कहाँ है। हमने पूछा सुरेश ढाका कहाँ है, भूपेंद्र सारण कहाँ है। हमने पूछा कि वो बस में कौन कौन बैठे उसका खुलासा किया जाए। हमने कहा कि आप उसके अंतिम कड़ी तक खुलासा किया जाए कि paper leak कहाँ से हुआ था, कौन सरगना है। बदले में हमारे पर लाठीचार्ज कर दिया गया, मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जबकि वहाँ पुलिस मौजूद थी, उनकी सहमति से हम लोग वहाँ खड़े थे। 5 लोग वार्ता के लिए जा रहा था, लेकिन अचानक एसएचओ आता है, लाठीचार्ज करता है, मुकदमा दर्ज कर देता है। लेकिन मेरे सामने मेरे युवाओं के ऊपर लाठीचार्ज और मैं बर्दाश्त करूँ नहीं कर सकता, चाहे मैं जान दे सकता हूँ, पीछे नहीं हट सकता। मेरे युवाओं को लाठीचार्ज मैंने बर्दाश्त नहीं किया, इसलिए मैंने अन्न त्याग दिया और आज मैंने लिक्विड भी त्याग दिया। बस ये मांग कर रहा हूँ कि सरकार संवेदनशीलता दिखाते हुए निर्णय ले, तुरंत उस एस, सी एच ओ, जो एस एच ओ जो है जिसने तानाशाही की, लाठीचार्ज की, बदसलूकी की, उसको निलंबित किया जाए और मुकदमा वापस लिया जाए। जब तक मेरा अनशन जारी रहेगा, चाहे मेरी जान चली जाए, मैं पीछे हटने वाला नहीं। मैं मेरे युवा बेरोजगारों पर ये तानाशाही बर्दाश्त और लाठीचार्ज बर्दाश्त नहीं करूंगा।
इसके बाद में मेरा ये सवाल है कि अभी विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, उसमें आप अपने आप को कहाँ देखते हैं? क्योंकि लगातार आप युवाओं के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, तो युवा ये भी चाहेंगे जो आपके साथी हैं कि आप उनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं लगातार, तो क्या वो देखना चाहेंगे कि आप किसी एक पद पे आपको होना चाहिए?
देखो प्रियंका जी, दोनों सरकारों में मैंने संघर्ष किया है। बीजेपी में 5 साल लगातार लाठियां खाई है और 4 साल की सरकार में संघर्ष किया है। हालांकि कई बार राजनीति से जुड़े लोग कहते हैं हमारे साथ आ जाओ, आपको ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, लेकिन मैंने कभी भी युवाओं के अलावा मैंने कभी किसी राजनीतिक पार्टी से कुछ नहीं मांगा। मैंने कहा मेरे युवाओं के लिए ये कर दीजिए, हमेशा युवाओं के लिए जिया हूँ, पिछले 11 साल से संघर्ष कर रहा हूँ। लेकिन हालात rajasthan में बने, पेपर दर पेपर दर paper leak हो रहे हैं लगातार, rajasthan के बेरोजगार अवसाद में जा रहे हैं, paper leak हो रहे हैं। पहले बजट की घोषणाएं अधूरी है, लखनऊ समझौता, गुजरात समझौता, कई ऐसे समझौता है, मंत्रियों से लिखित समझौता, वो आज भी अधूरे है, जिनके लिए हमारा संघर्ष जारी है। तो ऐसा लग रहा है कि यदि युवाओं की मांगों को नहीं माना जाएगा, paper leak होते रहेंगे, इनको सपनों को ऐसा बेचा जाएगा, तो हम सब युवा सीधी टक्कर आने वाले चुनाव में हम नेताओं को देंगे, वोट की चोट करेंगे। इस बार जीत की चाबी युवाओं के पास होगी। हर बार चुनाव जाति और धर्म के आधार पर होते हैं, लेकिन इस बार नौकरी paper leak मुक्त rajasthan पर चुनाव होंगे। पूरे rajasthan के युवाओं को जागृत करने का हम काम कर रहे हैं। rajasthan के लाखों युवा जुड़े हुए हैं, एक आवाज में जहाँ भी हम प्रदर्शन करते हैं युवा पहुंच रहे हैं, ये सरकारों को पता है। और इस बार मेरी क्या rajasthan के हर युवा की बड़ी भूमिका होगी, जो चुनाव होंगे जीत में अहम भूमिका युवाओं की होगी, जीत की चाबी हमारे पास होगी। तो हम ये देख रहे हैं अभी आप जो मैंने अनशन के अन्न और जो मैंने लिक्विड का त्याग कर दिया, अब हम देख रहे हैं कौन युवा हितैषी है जो युवाओं के समर्थन में आता है, हमारे साथ आता है, उसके बाद हम निर्णय लेंगे। तो अब की बार चुनाव महत्वपूर्ण होंगे और वोट की चोट करने के लिए rajasthan का युवा तैयार बैठा है। paper leak मुक्त rajasthan की मांग कर रहा है। समय पर तमाम भर्तियां जो एक लाख भर्तियों की घोषणा की है राज्य सरकार ने, आपने घोषणा कर दी, हमने संघर्ष किया, सरकार ने हमारी पीड़ा सुनी, लेकिन कम से कम उसका वर्गीकरण किया जाए कि कौन से विभाग में कितने पदों पर कौन सी वैकेंसी आएगी, भर्ती का नाम बताया जाए, पदों की संख्या बताई जाए और उसका कैलेंडर जारी किया जाए कि विज्ञप्ति कब जारी होगी, एग्जाम कब होगी और कब ज्वाइनिंग मिलेगी। ये सारी चीज़ें स्पष्ट की जाए, स्थिति स्पष्ट की जाए, क्योंकि आठ नौ महीने बचे हैं, उनका वर्गीकरण सरकार तत्काल करे। और जो प्रक्रियाधीन भर्तियां जैसे कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती है बेसिक, उन अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग दी जाए। पीटीआई भर्ती का परिणाम जारी करके पचपन सौ छियालीस अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग दी जाए। लाइब्रेरियन, प्रयोगशाला सहायक के अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग दी जाए। फायरमैन है, मोटर वाहन उपनिरीक्षक, उन अभ्यर्थी उस भर्तियों को पूरा किया जाए। स्कूल व्याख्याता भर्ती का छह हज़ार पदों पर सेकंड ग्रेड का उनका परिणाम जल्द से जल्द जारी किया जाए। सो प्रक्रियाधीन एक लाख भर्तियां उनको तत्काल पूरी की जाए और एक लाख घोषणा की है उनका भी कैलेंडर जारी किया जाए। तो तमाम मांगों को लेकर हमारा संघर्ष जारी है। प्रदेश के बेरोजगार को प्राथमिकता देने की हम मांग कर रहे हैं। अन्य राज्यों में rajasthan वालों को नहीं लिया जाता तो प्रदेश के बेरोजगार को प्राथमिकता दी जाए, बेरोजगार को तमाम दर्ज मुकदमे वापस लिया जाए। तमाम मांगों को लेकर लगातार हमारा संघर्ष जारी है।
तो आप आ, मतलब कह सकते हैं कि आपने पहले अन्न त्यागा, अब जल भी त्याग दिया है, फिर भी सरकार नहीं सुन रही है, कहाँ कमी लग रही है?
अब मैं तो ये कह रहा हूं कि चार्ज हुआ उस समय पुलिस के कर्मचारी मौजूद थे, मीडिया जो चौथा स्तंभ कहा जाता वो मौजूद था, आईबी के लोग मौजूद थे। आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तो कह रहा हूं कि यदि हमारी किसी की गलती हो तो मैं तुरंत राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ से इस्तीफा दे दूंगा। अरे लोकतंत्र में यह है, कानून में है कि जो चुपचाप खड़े अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज नहीं कर सकते हैं। लाठीचार्ज कब किया जाता है कि वहां हमने उपद्रव मचाए, वहां बैठ जाए, नहीं सुने, बात ही नहीं कि सीधा के लाठीचार्ज कर दिया और मुकदमा दर्ज कर दिया। तो इसकी जांच करें। मैं चाहता हूं मेरे युवाओं के साथ न्याय हो। उन्होंने तो ऐसी घिनौनी हरकत की, थाने में जाने के बाद मेरे बाल उखाड़ लिए। तो ऐसी घटिया हरकत की तो ऐसा तानाशाह एस एच ओ बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं न्याय के लिए बैठा हूँ और यदि मैंने पहले अन्न त्यागा है, जल त्यागा है, लिक्विड त्यागा है, अब मुझे देह त्यागना पड़ेगा युवाओं के लिए, मैं त्याग दूंगा, क्योंकि ये तानाशाही, ये अन्याय सहन नहीं कर सकते। युवाओं के साथ जो लाठीचार्ज हुआ वो दृश्य मैं देख नहीं सकता। न्याय के लिए मैं अनशन पे बैठा हूँ। उम्मीद करता हूँ सरकार संवेदनशीलता दिखाएगी, जरूर न्याय करेगी।
अभी इस बार का कहा गया, अफवाह उड़ी थी कि paper leak हुए हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, paper leak नहीं हुआ है। उसको लेकर आपने भी गणेश मंदिर में प्रार्थना की थी युवाओं के भविष्य को लेकर, उसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
आपने देखा है कि सिस्टम इतना वीक हो चुका है कि मुझे भगवान के शरण में जाना पड़ा कि अब भगवान ही रक्षा करे paper leak माफियों से। लेकिन यह सीएचओ भर्ती परीक्षा का paper leak हुआ है, मैं फिर दावा कर रहा हूं, तमाम सबूत हमने कर्मचारी चयन बोर्ड अध्यक्ष एसओजी को दिए हैं। सुनीता सेन जो झुंझुनू की रहने वाली है, उसके पास आठ बज के दो मिनट पर पेपर आ गया। भेजने वाला विनोद मीना है, वो खुद स्वीकार है कि उसके पास सात बज के बाईस मिनट पर आया था, उसने एक नहीं तीन लोगों को पेपर भेजा है। और सोशल मीडिया पर बहुत भयंकर जो भगवान की प्रसादी होती है ना, वैसे वितरित हुआ है। तो कहीं ना कहीं ये paper leak हुआ है। अब उसको दबाया जाएगा तो अन्याय होगा, क्योंकि सबको पता है कि पेपर देने वाला जिसने भेजा था वो स्वीकार है, जिसके पास पेपर आया था वो कह रही यार सारे सबूत हमने दे दिया। तो उस सीएचओ भर्ती को तुरंत निरस्त करके दोबारा से एक महीने में इस भर्ती परीक्षा को आयोजित करवाया जाए। अभी तक सुनीता सेन का फोन भी एसओजी के पास है, यानी कि आप देख लीजिए 20 जो फरवरी को हमने उनको सबूत सौंपे थे, अब आज 3 मार्च हो गई है, देख लीजिए कितने दिन हो चुके, अभी तक इस पे फैसला नहीं हुआ, न खुलासा हुआ कि कौन कौन अपराधी है, तो उन अपराधियों को भी जेल में डाला जाए, भर्ती को तुरंत रिस्क किया जाए, दोबारा से करवाई जाए, क्योंकि अब कुछ बचा ही नहीं। जिसने पेपर भेजा था विनोद मीना, उस वो खुद स्वीकार है, जिसके पास पेपर आया था वो स्वीकार है, तो सारे सबूत हमने दे दिया, दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है, paper leak है, इसको निरस्त करके दोबारा करना चाहिए।
आपके साथ जो आपको अरेस्ट किया गया उसमें आपके साथ जो बदसलूकी की गई, आपके जो आपके साथी हैं उनके साथ बदसलूकी की गई, इसमें कहीं ना कहीं ये लगता है कि राजनीतिक लोगों का हाथ है,
ये तो भगवान जाने, जो जैसा जो देखो बिल्कुल बिल्कुल जो जैसा करेगा वैसा भरेगा।
क्योंकि कोई इतनी निर्ममता कर रहा है आपके साथ।
जिसने भी ये षड्यंत्र किया, आज से षड्यंत्र थोड़ी हो रहे हैं। 19 नवंबर को मुझे झूठे मुकदमे में कि किसी जमीन के कब्जे में मुकदमे में जेल में डाल दिया। मैं जब पीसीसी के बाहर चला गया, एक दिन तीन तीन मुकदमे दर्ज कर दिए। कितनी बार मुझे जेल में डाला है, घर से 30 सितंबर को उठा लिया और अभी भी उठा सकते हैं, अभी भी क्या भरोसा यहाँ से उठा ले जाए, आपका लाइव खत्म उठा ले जाए, क्योंकि मैं सच की लड़ाई लड़ रहा हूँ ना।
किस सरकार को इसके लिए दोष, किस सर,
मैं उस
किस सरकार को दोष देंगे?
मैं तो ये देख लीजिए, सरकार तो दोषी है ही ना जो मुझे जेल में डाल रही है। मैं तो मुख्यमंत्री जी पे पूरा विश्वास करता हूं और उन पर संवेदनशीलता उन्होंने दिखाई है, लेकिन उनके कार्यकाल में ये हो रहा है, जब चाहे मुझे जेल में डाल देते हैं। हालात क्या बने, मैं उस गरीब किसान आम आदमी के बेटा और बेटी के सपनों की लड़ाई लड़ रहा हूँ। आज मैं उस युवा के सपनों की लड़ाई लड़ रहा हूँ। आपने देखा जब चुनाव होते हैं मतदान केंद्र को एक छावनी बना दिया जाता है। जब तक चुनाव होकर मतदान पेटी या जो उनकी ईवीएम मशीन जब तक सुरक्षित स्थान पर नहीं पहुंच जाती है, वहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता। और जो आम आदमी किसान सामान्य परिवार से आते हैं, उनकी बेटी और बेटी और बेटियों बेटों का जो सपना है, उनके सपनों की पेटी वो paper leak क्यों हो जाता? बड़ा सवाल है। नेताओं के सपनों की पेटी लीक नहीं होती, भविष्य की पेटी लीक नहीं होती, युवा बेरोजगारों की सपनों की पेपर की वो पेटी लीक क्यों हो जाती है?
नेताओं का चुनाव समय पे होता है, यदि उपचुनाव होंगे तो छह महीने में चुनाव होकर उनकी शपथ हो जाती है। यहाँ युवा बेरोजगार साल भर तक। मैं पशु चिकित्सक भर्ती जो 2019 की है, लंपी वायरस से कई गौवंश ने जान दे दी, अभी तक वो पूरी नहीं हो पाई। चार साल से न्यायालय में चार महीने से फैसला सुरक्षित है। राज्य सरकार एडवोकेट जनरल को भेजकर पेंशन करवाए, उसको फैसला करवाए। आज इतनी भर्तियां, प्रयोगशाला सहायक भर्ती का अभी दो दिन पहले आदेश हुए हैं। ऐसे कई भर्तियां जो पहले से लंबित है। पिछले बजट में जो पंचायत राज जैन भर्ती इक्कीस सौ पदों पर घोषणा की, तेरह सौ पदों पर जलदाय विभाग में भर्ती निकालने की घोषणा की, कनिष्ठ अनुदेशक चार सौ अस्सी पदों पर निकालने की घोषणा की। ये पहले बजट की घोषणा आज भी अधूरी है। एक लाख पदों पर घोषणा की, हमने स्वागत किया, धन्यवाद दिया, लेकिन पहले बजट की घोषणा सरकार पूरी करे, वर्तमान बजट की घोषणा पूरी करे और लंबित प्रक्रिया है जल्द से जल्द सरकार को पूरा करना चाहिए, जिससे युवा धन्यवाद देंगे। मैं कांग्रेस विरोधी नहीं हूँ, मैं मुख्यमंत्री विरोधी नहीं हूँ। जहाँ अच्छा हुआ, जैसे अभी सीनियर अनुदेशक भर्ती का परिणाम आया, मैं शिक्षा मंत्री को विधानसभा में जाकर धन्यवाद दे के आया। जैसे एक लाख भर्ती परीक्षा की घोषणा हुई, मैंने मुख्यमंत्री जी को पूरी सरकार को धन्यवाद दिया। जहां अच्छा काम करेगी सरकार, मैं धन्यवाद दूंगा, और जहां मेरे युवाओं के साथ अन्याय होगा, अत्याचार होगा, धोखा होगा, तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। सड़कों पर उतरूंगा, चाहे लाठी बरसाए, चाहे जेल में डाले, मैं पीछे हटने वाला नहीं हूँ। मेरे युवाओं के लिए मैं जान दे सक, दे सकता हूँ, पीछे हटने वाला नहीं हूँ। अभी भी जब मेरे युवाओं को पीटा गया, कई नेता लोग चुपचाप थे। जब बजट में भर्ती की घोषणा नहीं की गई, कई लोग चुपचाप थे, लेकिन मैं सड़कों पर उतरा। आज भी मैं सब कुछ त्याग करके उनके लिए संघर्ष कर रहा हूँ।
और वो भी बड़ी बात है कि आप भूखे प्यासे हैं और इतना बोल भी रहे हैं। हाँ, मेरा इसके साथ सवाल है कि अगर आप सरकार में आते हैं तो किस सरकार का दामन थामने की, क्योंकि विधानसभा चुनाव है, देखते हैं कौन सी सरकार आती है, वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन आती है तो किस सरकार का हाथ थामने वाले हैं?
आपको लगता है अभी तो मैं फिलहाल बेरोजगारों का हाथ थाम रखा हूँ। आपको क्या लगता है कि 2023 किसने देखा, कितनी बार मुझे जेल में डाल दिया। और मैं माफियों से लड़ रहा हूँ, मैं सरकारों से लड़ रहा हूँ, बड़े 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 नेताओं से लड़ रहा हूँ।
लेकिन हो सकता है आपको,
मैं आज पे जीता हूँ, कल पे जीता हूँ। मेरी प्लानिंग हो जाती है कि कल मुझे बेरोजगार के लिए क्या करना, परसों के नहीं सोचता हूँ। रात को मेरे घर के बाहर गाड़ियाँ घूमती है, बहुत कुछ है। मैं युवाओं के लिए माफियों से लड़ रहा हूँ कि तो
तो आप चर्चाओं में हैं तभी तो पर्चे बट रहे हैं सर, इसीलिए।
मैं मैं युवाओं के लिए लड़ता हूँ, गरीब किसान के, आम आदमी के बेटे और बेटियों के लिए लड़ता हूँ।
हाँ, तो इसका फायदा दूसरी सरकार उठाएगी, अगर गहलोत सरकार है, अभी दूसरी वाली सरकार आएगी तो वो भी।
नहीं नहीं नहीं, मैं तो कह रहा हूँ यदि कांग्रेस सरकार हमारी जो लखनऊ समझौता, गुजरात समझौतों की मांगों को पूरा करती है, बेरोजगार आयोग बनाती है, इन सारी भर्तियों को टाइम समय अवधि पे पूरा करती है, हमारी मांगों को मानती है, तो हम कांग्रेस के साथ जाने के लिए तैयार है। हमें राजनीति नहीं करनी, हमें तो युवा बेरोजगार की मांगों को पूरा कर दो, जो करेगा उसके साथ है। हम कांग्रेस विरोधी थोड़ी, हम साथ जाने के लिए तैयार है।
मान लीजिए आपको युवाओं के नाम पर, युवाओं के नाम पे, शिक्षा के नाम पर अगर आपको सरकार पद देती है तो आप क्या करने वाले हैं?
काम करें, नहीं काम किया, नहीं काम किया तो rajasthan तो पहली बात, मेरे जैसे इंसानों को टिकने नहीं देंगे, क्योंकि मैं सच बोलता हूँ, धोखा देता नहीं और युवाओं के लिए लड़ता हूँ। मैंने तो कहा ना कि जो paper leak हो रहे हैं, जिस प्रकार हालात बने हैं, मुझे एक दिन के लिए गृह मंत्री बना दीजिए, सफाया कर दूंगा, paper leak माफी होगा।
सुन लीजिए।
कैसे कैसे पाबंद किया जाता है, दर्द होता है ना जब paper leak होता है, जब मैं आंसू देखता हूँ, चार चार साल से तैयारी करते, मैंने कल एक देखा, एक लड़का अवसाद में आत्महत्या कर ली, उनके माँ बाप पे क्या बीत रही होगी। नेता, किसी एमएलए, किसी नेता का बेटा और बेटी first grade, second grade, fireman, LDC, आपके पीटीआई, इन भर्तियों की तैयारी नहीं करता। एक गरीब किसान का बेटा और बेटी तैयारी करता है, तो दर्द वो जानता, वो माँ बाप जानते जो कर्जा लेकर अपने बेटे और बेटी को पढ़ाते हैं। एमएलए एमपी को क्या पता दर्द क्या होता है। इसलिए मैं मैं उनसे मिलता हूँ, लोग उनका चेहरा देखता हूँ, उनके आंसू देखता हूँ, उनका दर्द देखता हूँ, इसलिए मेरी आत्मा रोती है। जिस दिन सेकंड ग्रेड का paper leak हुआ, जब मैं परीक्षा सेंटरों पे पहुंचा, कई लड़कियां कई लड़के रो रहे थे। जब मैंने उनका दर्द देखा तो मैं तो पूरी रात भर सोया ही नहीं, बिल्कुल नहीं सोया। मैंने कहा अट्ठाईस तारीख को मैं प्रदर्शन करूंगा। उसके बाद मैंने आठ दस रैलियां निकाली, बड़ी बड़ी संख्या में रैलियां निकाली। जब एक बजट में जब भर्ती की घोषणा नहीं हुई, मैं पूरी रात भर नहीं सोया। पंद्रह तारीख को आंदोलन किया, मैंने घोषणा कर दी, अन्न त्याग की घोषणा कर दी। मैं दर्द समझता हूँ, जब भी मेरा युवा बेरोजगार संकट में आता है तो मैं सबसे पहले मैदान में कूदता हूँ। बाद में आपको पता है चुनावी समय, अब तो बहुत लोग बोलेंगे, बहुत आवाज़ उठाएंगे। अब मैं जानूंगा कि मैं अनशन पे हूँ, बाईस दिन से मैंने खाना नहीं खाया, देखता हूँ कौन साथ आता, कौन समर्थन करता है। आज हम देख रहे हैं कि कौन हमारे संकट में साथ है। युवा उसी के साथ जाएंगे जो संकट में साथ होगा और युवाओं के भविष्य के लिए लड़ेगा, साथ देगा, उसी के साथ हम रहेंगे। लेकिन ये जरूर है, जीत की चाबी युवाओं के पास होगी। यानी कि इस बार चुनाव जाति और धर्म के आधार पर नहीं होंगे, इस बार चुनाव होंगे रोजगार, नौकरी और paper leak मुक्त rajasthan के लिए। मेरा युवा समझदार है, जाति और धर्म के आधार पर नहीं बहेगा, भ्रमित नहीं होगा। और पूरे rajasthan के युवाओं में जागृति लेके आ रहा हूँ, चाहे मुझे युवाओं के बीच में जाना पड़े मैं जाऊँगा, लेकिन इस बार युवाओं के संघर्ष की जीत होगी। राज नेताओं को और सर पार्टियों को मानना पड़ेगा कि रोजगार को प्रमुख मुद्दा उनको बनाना पड़ेगा और युवाओं की सुननी पड़ेगी, अन्यथा हम सुपड़ा साफ कर देंगे। उखाड़ फेंक फेंकने की हिम्मत भी रखते हैं, जीत की चाबी हमारे पास होगी। हर बार युवाओं को फुटबॉल समझते हैं, एक बार वो गोल करता है, एक बार वो गोल करता है, लेकिन इस बार विजेता rajasthan के युवा होंगे।
अगर अगर बीजेपी में आप चाहते हैं कि अगर भाजपा आती है तो उसमें एक किसको नया चेहरे के रूप में देखना चाहते हैं?
नहीं, विकल्प तो हमारे पास बीजेपी कांग्रेस के अलावा और भी है ना, आरएलपी भी है, आप भी है, बसपा भी है, बहुत पार्टियां हैं।
लेकिन rajasthan में दो ही पार्टियों का डंका हमेशा बजता हुआ रहा है।
rajasthan नहीं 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 नहीं, देखो, यदि कांग्रेस अच्छा काम करती है कांग्रेस साथ चल जाएंगे।
हम्म।
यदि ये लगता है कि बीजेपी विपक्ष की भूमिका सही ढंग से नहीं निभा पाती है तो ये समझ लीजिए कि हम उनके साथ आ जाए, उनके साथ भी नहीं जाएंगे, तीसरे विकल्प पे चल जाएंगे। बहुत कुछ है।
आने वाला समय हम इंतजार कर रहे हैं कि कौन अच्छा करता है, जो अच्छा करेगा, जो युवाओं के तेजी उसके साथ जाएंगे। लेकिन उससे पहले युवा हम एकजुट होंगे, मजबूत होंगे, पूरे rajasthan के युवाओं को एक जगह करने की मैं कोशिश करूंगा। इस बार चुनाव रोजगार नौकरी paper leak मुक्त rajasthan पर होगा और इसके लिए हम लड़ाई लड़ेंगे। तो कल किसने देखा इसके लिए मैं नहीं कह सकता। मैं देखो, मैं कहूँगा कि बीजेपी में अच्छा चेहरा कौन होगा, कांग्रेस में अच्छा चेहरा कौन होगा, आरएलपी आप में कौन होगा, तो एक राजनीतिक बयान नहीं दे सकता क्योंकि मैं किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं जुड़ा। मैं युवा बेरोजगारों के संगठन से जुड़ा हूँ और जब तक मैं राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ का अध्यक्ष इसमें हूँ, जब तक मुझे किसी पार्टी से लेना देना नहीं है। मेरी पार्टी मेरी युवा है और युवाओं के लिए लड़ता रहूँगा। आपने देखा होगा कि पिछले पाँच साल जो मैंने संघर्ष किया वो बीजेपी सरकार में किया, अब कांग्रेस सरकार का, मैंने दोनों सरकार में संघर्ष किया। लाठियाँ उस सरकार में खाई, इस सरकार में लाठियाँ खा रहा हूँ। लेकिन इस सरकार में षड्यंत्र ज़्यादा हुए, झूठे मुकदमों में जेल में डाल दिया गया, इसमें संघर्ष ज़्यादा करना पड़ा, लेकिन परिणाम भी खूब मिले हैं और उम्मीद करता हूँ और परिणाम मिलेंगे, क्योंकि मेरी लड़ाई किसी कांग्रेस सरकार से, कांग्रेस पार्टी से, मुख्यमंत्री से नहीं है। मेरी लड़ाई सच के लिए है, असत्य और अन्याय के खिलाफ है, युवाओं के भविष्य के लिए। उम्मीद करता हूँ जीत होगी, सरकार और राजनेता समझेंगे कि ये सच के लिए लड़ रहा है, उनके भविष्य के लिए लड़ रहा है जो उनको वोट देते सत्ता में लेके आते हैं, वो समझेंगे और जरूर हमारे साथ न्याय करेंगे।
तो ये थे मेरे साथ upen yadav, जिन्होंने बताया कि इन्होंने अन्न के साथ जल भी त्याग दिया है और इनकी लगातार सरकार से मांग है कि युवाओं के लिए रोजगार प्रोवाइड करवाएं और उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा भर्तियां निकालें और इसी के साथ जो परिणाम रोके गए हैं उन्हें भी जल्दी से जल्दी जारी किया जाए। तो कैमरा पर्सन कृष्ण कुमार के साथ मैं प्रियंका शर्मा, पंजाब केसरी टीवी, जयपुर, rajasthan.